योग वे आयूर्वेट की धर्ती भारत में आधुनिक विज्ञान के समायोजन से कैंसर जैसी खतरनाग विमारी से लड़ने की अध्भुत क्षमता का विकास हुआ है PET scan वे linear accelerator जैसी latest technology आज भारत में 50 से भी अधिक अस्पतालों में उपलब्ध है Tata Memorial Hospital, Rajiv Gandhi Cancer Hospital, Nanavati Hospital, Fortes Hospital, Medanta और Paris Hospital जैसे संस्थानों में विश्वे विख्यात डॉक्टर्स जैसे डॉक्टर अरुन सरोहा, डॉक्टर हरिच्च तुर्वेदी, डॉक्टर मानस कालरा, डॉक्टर विनोध रेना, डॉक्टर रमा जोशी, डॉक्टर राना पातेर, डॉक्टर विकास दुआ, डॉक्टर राहुल भार्गव, डॉक्टर सुरेश अडवानी और डॉक्टर जैस विर्क जैसे डॉक्टर्स ने कैंसर के इलाज में भारत को दुनिया के अग्रणी देशों की श्रिणी में लाकर खड़ा कर दिया है यदि आपके जो सिंटम्स हैं वो बोन कैंसर को मिमिक कर रहे हैं उसके जैसे लग रहे हैं आपको बोनी पेंस हो रही हैं स्पेशली अट अर्ली स्टेर या अर्ली एच यू शुट ना निगलेक्ट इशुट जो और शुट रहे हैं जो फर्स्टान इंवस्टिगेशन जैसे एक्सरेश सीटी अमरी इन ओर्डर तो डिग्नोस अगों तूमर या कैंसर यूशली इस गैस र्ञेस स्टीतों चैशली एक्स में खुटत से में स्ट parfूट यूशली इस स्टान जैरी को प्रटिखnyम झात पॉंको सरजन और या रॉर दोक्त विल आज बिएप्सी आज खाल एक डे केर बाइस पे मुल्लब इसमें आपको दाखले की वुरत भी नही ओती है एं रॉस्टल में य। जो गट लेट राट गी बिएप्सी दन और य। य। एक डिस्टार दे शुर्ग दे डिस्चार्ग to come because if one has bone cancer or sarcomas every day is important this I tell all my patients that once you are suspected to have a bone cancer every day is important so delaying treatment just because our investigations should be the situation and one should try getting it done from a proper center so that the ports are available to us timely and a timely treatment can be started this is important because yadhi ham treatment ek early stage bhe shurru kar lhe so patients can have a good survival they can have a prognosis of almost 70 to 80 percent but yehi agar ham baat karay ki patients ko hamne ek late stage bhe diagnose ki hai jab woh cancer already fell jo ka hai shirir mein then survival rate jo hai it almost comes down to 30 to 50 percent so it is very important that one should get a timely treatment especially for a condition like bone cancer or sarcoma